नमस्कार विद्यार्थियों। पिछले वीडियो में हमने अभिज्ञानशाकुन्तलम् का परिचय प्राप्त किया था और आज हम उसका प्रथम अंक पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अभिज्ञानशाकुन्तलम् की जो कथा है वो पद्म पुराण के स्वर्गखंड से और महाभारत के से ली गई है। तो महाभारत की कथा में कुछ परिवर्तन करके कालिदास ने, महाकवि कालिदास ने अभिज्ञानशाकुन्तलम् की रचना की है। थोड़ा बहुत बेह, कुछ कथा साम्य रखती है पद्म पुराण से और कुछ कथा का साम्य है महाभारत से, लेकिन फिर भी महाकवि कालिदास ने अपने काव्य कौशल से इस कथा में और, और भी अधिक नवीनता लाने का प्रयास किया है। इस कथा के कुछ प्रमुख पात्र हैं जैसे दुष्यंत जो इस कथा का नायक है, शकुंतला जो इस कथा की नायिका है, महर्षि कण्व जो कि उनकी ही पालित पुत्री है, वो रहते तो आश्रम में हैं और गृहस्थ संत नहीं है वे वे संन्यासी ही हैं, किंतु विश्वामित्र और मेनका की जो पुत्री शकुंतला है उन उस कन्या को कण्व ने ही पाला है, तो वह उनकी पालित पुत्री है। उसके अलावा मुनि जो दुर्वासा है उनके बारे में भी यहाँ पर थोड़ा प्रसंग है जो दुष्यंत शकुंतला को शाप देते हैं। और मरीचि नंदन जो कश्यप हैं, मारीच ऋषि के आश्रम में बाद में शकुंतला जाकर रहती है और कण्व नामक ऋषि हम देख ही रहे हैं। उसके अलावा विदूषक का भी पात्र है इसमें, तो विदूषक जो है उसका नाम है माधव्य। कई जगह माधव्य भी लिखा हुआ आता है, तो माधव्य और माधव्य दोनों ही देखने को मिलेगा आपको। संस्कृत ग्रंथों में माधव्य देखने को मिलेगा। कभी-कभी परीक्षाओं में ये पूछ भी लेते हैं कि माधव शाकुंतलम के जो विदूषक हैं उसका नाम, उसका नाम क्या है। इसके अलावा दो पात्र और मिलेंगे, शारंगरव और शारद्वत, ये दोनों कण्व के शिष्य हैं। और अनुसूया और प्रियंवदा ये दोनों शकुंतला की सखियां हैं। इसके अलावा एक गौतमी नामक पात्र भी मिलेगा और ये भी कण्व के आश्रम में रहने वाली हैं, तपस्या की प्रतिमूर्ति हैं वो भी, और उस आश्रम में रहती है। फिर एक पात्र है सर्वदमन जो एकदम अंत में आता है, वह जिसके जो है शकुंतला और दुष्यंत का पुत्र, और उसका नाम बाद में भरत होता है। ऐसा कहा जाता है कि इसी के नाम पर बाद में भारत नाम पड़ा है। तो ये सब कुछ पात्र हैं शाकुंतलम के। सात अंकों में निबद्ध ये नाटक है और अधिक कथा हम पढ़ते पढ़ते ही जान ही लेंगे इसकी कथा कैसी है, तो मैं आपको कथा नहीं सुना रही हूँ। अब हम सीधे चलते हैं शाकुंतलम के मंगलाचरण पर। या षष्ठी ही षष्टुराद्या वहति विधिहुतं या हविर्या च होत्री ये द्वे कालं विधत्तः श्रुतिविषयगुणा या स्थिता व्याप्य विश्वं या माहु सर्वबीज प्रकृतिरिति यया प्राणिनः प्राणवन्तः प्रत्यक्षाभि प्रपन्न प्रपन्नस्तनुभिरवतु वस्ताभि अष्टाभिरीशः। यह अभिज्ञान शाकुंतलम के मंगलाचरण का श्लोक है। अष्टपदात्मक नांदी है इसमें। नांदी क्या होती है यह मैं आपको बताऊंगी। पहले हम इस श्लोक का अर्थ कर लेते हैं। परीक्षा की दृष्टि से और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से, इंटरव्यू की दृष्टि से, ये सब तरीके से आपके लिए महत्वपूर्ण है। और सबसे मुख्य बात, कालिदास, महाकवि कालिदास द्वारा लिखा हुआ यह शाकुंतलम का मंगलाचरण है, तो यह ज्ञान की दृष्टि से भी बहुत अच्छा है, काव्य कला की दृष्टि से भी बहुत अच्छा है, तो सभी दृष्टियों से इसका अपना महत्व है। तो देखते हैं या सृष्टि ही, या यानी जो, यहाँ पर ये या शब्द जो आया है वह ये तनु शब्द जो है, तनु इसके लिए आया है। तनु का अर्थ है यहाँ पर मूर्ति। दिखने में ये शब्द पुल्लिंग जैसा लग रहा है, लेकिन ये शब्द है स्त्रीलिंग। यहाँ पर या शब्द उसी के लिए आया, मूर्ति शब्द के लिए। तो या, या यानी जो, सृष्टि ही यानी सृष्टि, सृष्टि की, षष्टुहु, षष्टु का अर्थ है ब्रह्मा, ब्रह्मा की या यानी जो, आद्या यानी प्रथम, सृष्टि यानी सृष्टि है यानी उत्पत्ति है यानी पहली सर्जन है उनका। तो षष्टुहु यानी ब्रह्मा की, या यानी जो मूर्ति, सृष्टि ही यानी उत, उनकी जो सृष्टि है, प्रथम कृति है उनकी जो। अब कौन है? तो ऐसा कहते हैं कि सबसे पहले जो इस संसार में उत्पन्न हुआ वह क्या है? जल है। तो वह जलमयी मूर्ति। तो आद्या सृष्टि का मतलब है सबसे पहली सृष्टि किसकी? सृष्टुहु ब्रह्मा की। ब्रह्मा की जो सबसे पहली सृष्टि जो जलमयी मूर्ति है, या यानी जो मूर्ति, जो मूर्ति है अर्थात जलमयी मूर्ति। तो इस वाले सेंटेंस का अर्थ हुआ कि ब्रह्मा की जो सबसे पहली सृष्टि है यानी जलमयी मूर्ति। दूसरे की तरफ चलते हैं। वहति विधिहुतम, या जो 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 मूर्ति है वहती यानी लेकर के जाती है, विधि हुतम विधि पूर्वक, हुतम यानी हवन किया गया। विधि पूर्वक का अर्थ है यहाँ पे श्रुति स्मृति इत्यादि में जो हवन करने का विधान है, ऐसे विधि पूर्वक हुतम यानी हवन किए हुए को वहती यानी जो लेकर जाती है, या यानी जो मूर्ति। तो कौन लेके जाता है? जब हम कभी भी यज्ञ वगैरह करते हैं तो कहते हैं कि जो अग्नि होती है वही देवताओं तक हवि को लेकर जाती है। तो अग्निमयी मूर्ति या वह्निमयी मूर्ति, या का अर्थ दूसरे या का अर्थ है यहाँ पर। तो या यानी जो वह्नि रूपी मूर्ति, अग्निमयी मूर्ति विधि पूर्वक हवन किए गए को देवताओं तक वहती यानी लेकर जाती है।
या हवेरिया या या हवि ही यानी हवि को वहती यानी लेकर जाती है। यहाँ हवि तक आएगा, क्षमा कीजिएगा, यहाँ हवि तक आएगा। हवि तक, हवि को जो हवि ही यानी हवि को जो लेकर जाती है। च होत्री, और जो होत्री यानी यजमान रूपी मूर्ति है, यज्ञ यज्ञ इत्यादि को जो करने वाला है उसकी जो मूर्ति है वह कैसी है? होत्री यानी यजमान रूपी मूर्ति। तो प्रथम पंक्ति में तीन प्रकार की मूर्तियां हैं। आद्याषष्टि ही यानी जलमयी मूर्ति, वहति विधिहुतम या हवि ही जो हवि को विधि पूर्वक हवन किए गए हवि को जो देवताओं तक लेके जाती है अग्निमयी मूर्ति, और या च होत्री और जो है यजमान रूपी मूर्ति। तो तीन प्रकार की मूर्तियाँ। ये द्वे कालम विधत्तः, ये यानी जो जिसने द्वे कालम काल को दो रूप में विभाजित कर दिया है। वैसे तो कहा जाता है काल का कोई विभाजन नहीं है, लेकिन फिर भी हम दिन और रात जैसा विभाजन तो हम समझते ही हैं। ये दो मूर्तियाँ, वो जो दो मूर्तियाँ, ये यानी जो दो, द्वे यानी दो मूर्तियाँ हैं जिसने कालम काल को विधत्तः विभाजन कर दिया है, ऐसी दो मूर्तियाँ कौन? सूर्य और चंद्रमयी मूर्ति। श्रुति विषय गुणा या स्थिता व्याप्य विश्वम, या यानी जो स्थिता यानी स्थित है, व्याप्य विश्वम संपूर्ण विश्व को व्याप्त करके स्थित है, वो मूर्ति कौन सी? श्रुति विषय गुणा। जो श्रुति यानी कान का जो विषय होता है ऐसा वो गुण। तो श्रुति का मतलब सुनने का विषय, सुन, सुनते, सुनने का विषय क्या होता है? शब्द। और शब्द क्या है? न्याय और वैशेषिक दर्शन के अनुसार शब्द एक गुण है। तो सुनने का जो विषय है ऐसा वह गुण अर्थात शब्द रूपी जो गुण है, शब्द रूपी जो मूर्ति है, जो कहाँ पे स्थान स्थान पाया है उसने, स्थिता, स्थित है, व्याप्य विश्वम, संपूर्ण विश्व को व्याप्त करके स्थित है। तो कहते हैं न्याय दर्शन में शब्द गुणकम आकाशम, शब्द गुण वाला जो है वह क्या है? आकाश है। तो श्रुति यानी सुनने का जो विषय गुण है जो संपूर्ण विश्व को व्याप्त करके स्थित है, अर्थात शब्द का वह स्थान अर्थात आकाश रूपी मूर्ति। इस संपूर्ण पंक्ति का जो अर्थ होगा वह क्या है? श्रुति विषय गुणा या स्थिता व्याप्य विश्वम, अर्थात वह मूर्ति जो संपूर्ण विश्व को व्याप्त करके स्थित है और जो शब्दमयी मूर्ति है, जो शब्द गुण वाली है, वह मूर्ति कौन सी है? आकाश रूपी मूर्ति। तो वहाँ पर प्रथम में जल मूर्ति हो गई, दूसरी वन्नी मूर्ति हो गई या अग्निमयी मूर्ति हो गई, तीसरी मूर्ति में यजमान रूपी मूर्ति है, द्वे द्वे कालम विधत्तः, पांचवी सूर्य, छठी चंद्रमा और सातवां आकाश रूपी मूर्ति। अब अगली है याम आहु सर्वबीज प्रकृति इति। याम यानी जिसको आहु कहते हैं, सर्वबीज प्रकृति, सभी बीजों की, सभी चीज उत्पन्न होने वाले का जिसको बीज कहते हैं, प्रकृति जिसका मूल है, ऐसी वह तो सबको उत्पन्न करने वाली कौन है? पृथ्वी। सर्वबीज प्रकृति, सभी बीजों को प्रकृति उत्पन्न करने वाली याम आहु जिसको कहा जाता है, ऐसी वो, यानी प्रकृति रूपी या पृथ्वी रूपी मूर्ति। अगली है, यया प्राणिनः प्राणवन्तः। यया जिसके द्वारा प्राणिनः, प्राणी लोग, यानी जो मनुष्य जीव, मनुष्य या जीव, जंतु, जो भी जितने भी प्राण हैं जिनके अंदर प्राण रहते हैं, वह सब क्या है? प्राणवान है जिसके कारण। तो किसकी वजह से हम लोग प्राणवान हैं? वायु के कारण। तो वह वायुमयी मूर्ति। तो सातवीं मूर्ति हो गई पृथ्वी रूपी मूर्ति, यया प्राणिनः प्राणवन्तः, जिसके द्वारा प्राणी प्राणवान है, यानी इसमें जीव का संचार है जिसकी वजह से, तो वह वायु रूपी मूर्ति। इस प्रकार से आठ मूर्तियों का यहाँ पर वर्णन है। प्रत्यक्षाभि प्रपन्नस्तनुभिरवतु वस्ताभि अष्टाभिरीशः। अब देखिए यहाँ पर एक जैसे शब्द ढूंढेंगे हम। वस्ताभि वह के बाद छोड़ दिए, ताभि ही अष्टाभि उन अष्टाभि उन आठ के द्वारा ताभि अष्टाभि तनुभिः प्रत्यक्षाभिः, वह जो प्रत्यक्ष हैं तनुभी यानी मूर्तियों के द्वारा, ताभि अष्टाभि उन आठ प्रत्यक्ष सिद्ध मूर्तियों के द्वारा ईशः, ईश का अर्थ यहाँ पर है भगवान, भगवान से यहाँ पे तात्पर्य है सभी का रक्षण करने वाले अर्थात भगवान शिव। प्रपन्नः रक्षा करें, क्षमा कीजिएगा, आठ मूर्तियों से प्रपन्नः यानी युक्त, अस्माभिः हमारी, अवतु रक्षा करें। वापस देखिए अंतिम पंक्ति को, ताभिः उन अष्टाभिः आठ प्रत्यक्षाभिः प्रत्यक्ष सिद्ध तनुभिः मूर्तियों के द्वारा ईशः अर्थात भगवान शंकर प्रपन्नः यानी उन आठ मूर्तियों से प्रपन्नः यानी युक्त भगवान शंकर, वह यानी हमारी, अवतु यानी रक्षा करें। इन आठ प्रत्यक्ष सिद्ध मूर्तियों से युक्त भगवान शिव हमारी रक्षा करें। तो भगवान शिव से प्रार्थना की जा रही है कि वे हमारी रक्षा करें। तो इस प्रकार यहाँ पर आशीर्वादात्मक मंगलाचरण है। तो मंगलाचरण के तीन प्रकार होते हैं, आशीर्वादात्मक, नमस्कारात्मक और वस्तु निर्देशात्मक। तो वस्तु यानी कथा वस्तु का यहाँ पे कोई निर्देश नहीं है, तो यह आशीर्वादात्मक, उनसे आशीर्वाद लिया जा रहा है कि आप हमारी रक्षा करें, इन सब अष्ट मूर्तियों के द्वारा आप हमारी रक्षा करें। अब यहाँ पर प्राणिनः और प्राणवन्तः दोनों शब्द क्या हैं? समानार्थक हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर कोई पुनरुक्ति दोष नहीं है, क्योंकि प्राणी शब्द यहाँ पर एक अर्थ में तो जीव है और प्राणवंतः दूसरे अर्थ में वह दूसरा विशेषण है, दूसरा उसका क्या है, विशेषण है। तो एक विशेषण है और एक विशेष्य है, इस भाव से ये दोनों शब्द क्या हैं, पुनरुक्ति दोष वाले समानार्थक शब्द नहीं है। और यहाँ पर एक शब्द और है प्रत्यक्षा भी। तो देखिए इनमें सब चीज़ें जो हैं वो प्रत्यक्ष नहीं है। ये आठ मूर्तियाँ हैं, पृथ्वी को हम प्रत्यक्ष देख सकते हैं, आकाश को लेकिन हम प्रत्यक्ष नहीं देख सकते, वायु को स्पर्श इंद्रिय से पहचानते हैं हम। तो यहाँ पर आकाश है वो नीला होता है, लेकिन ये साधारण बात है, वैसा होता नहीं है वो। तो इसका भी प्रत्यक्ष क्या है, औपचारिक ही माना जाता है। तो न्यायशास्त्र जो है वायु और आकाश को प्रत्यक्ष नहीं मानता है, जबकि वेदांत प्रत्यक्ष मानता है। तो यहाँ प्रत्यक्ष से खाली नेत्र गोचर नहीं है कि आंखों से दिखने वाला ही, अपितु क्या है, इंद्रिय गोचर है। तो कुछ चीज़ें जो इंद्रिय से दिखाई देती है वह भी प्रत्यक्ष की श्रेणी में ही आती है। चाहे आप त्वचा से स्पर्श करें चाहे आंखों से देखें, दोनों ही प्रत्यक्ष माना जाता है। तो इंद्रिय गोचर अर्थ है यहाँ प्रत्यक्ष का, ना कि नेत्र गोचर। अब हम इससे आगे चलते हैं। ये हमारा यहाँ पर मंगलाचरण समाप्त हुआ। मंगलाचरण को यहाँ पर नांदी कहा गया है। जो नाटक होते हैं उसमें मंगलाचरण को नांदी कहते हैं। और यहाँ जो अभिज्ञानशाकुन्तलम् की नांदी है वो अष्टपदात्मिका है, यानी आठ पदों वाली है। ये परीक्षाओं में प्रश्न भी पूछा जाता है कि अभिज्ञानशाकुन्तलम् की नांदी कितने अक्षरों की है, मतलब कितने पद वाली है, तो अष्टपदात्मिका नांदी है अभिज्ञानशाकुन्तलम् की। आ, वीडियो लंबा हो जाएगा, हम सिर्फ इसके मंगलाचरण की ही बात कर पाएंगे आज। तो इसके बाद मैं ये कहना चाहती हूँ आपसे कि अष्टपदात्मिका नांदी है तो नांदी क्या होती है? जो आशीर्वचन संयुता स्तुतिर्यस्मात् प्रयुज्यते देव द्विज नृपादीनां तस्मान्नांदीति संगीता। तो जो ऐसी नांदी जो होती है वो आशीर्वचन से युक्त होती है और जिसमें देवताओं की, द्विज का अर्थ है ब्राह्मण की और नृप का अर्थ है राजा की, जिसमें स्तुति की जाती है उसे नांदी कहा जाता है। तो यहाँ पर क्या है, देवताओं की स्तुति की गई है इसलिए नांदी है। नांदी का अर्थ होता है मंगलाचरण। तो परीक्षाओं में प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि अभिज्ञानशाकुन्तलम् की नांदी किस प्रकार की है, तो अष्टपदात्मिका एक अर्थ ये, या फिर ये पूछ सकते हैं कि उसका जो मंगलाचरण है वो किस प्रकार का है, तो आशीर्वादात्मक मंगलाचरण है। तो हम आज की बात यहीं समाप्त करते हैं। मैंने सोचा था आपको और आगे पढ़ाऊंगी, किंतु वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए अब आगे की चर्चा हम अगले वीडियो में करते हैं, प्रथम अंक के जो भी आगे संवाद हैं उनके बारे में। धन्यवाद।